वेल्डव्न जहेंद वेल्कम टू ज्छासर आडमीफ्ध से यहां-पे आपको सिटल सर्विसस्जीं कराई जाती है और अल्प की जाती है कि आपको किस तरीके से प्रिपार करना है यहां-पे आपको किuin के लिए कुछ free contents provided parents permits कि जाते हैं आपकी preparation के लिए कहां पे आपको YouTube playlist में मिल जाएगा आप YouTube पहें जब जाएगे तो आपको जो महां पे वेरियस playlist available होंगी जहां पे आपको जो weekate, चिर क difачक एड़ी लेक्ट किये जाते हैं आपको उनकी प्रॉपर तरीके से PDFs भी दी जाती है हमारे टेलिग्राम चानल पे तो गईज अगर आपने टेलिग्राम चानल जॉइन नहीं किया है तो तुरंट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाईए वहाँ पे आपको लिंक प्रोवाइडिड होगा आपके लिए डेली बेसिस पर अनालिसिस किया जाता है और उसकी आप लोगों को प्लेलिस्ट प्रोवाइडिड है हमारी यूट्यूब चानल पे ही अलग अलग पेपर में प्रोवाइडिड है आप लोगों के अलग प्लेलिस्ट के लिए GS1, GS2, GS3, GS4 की उसी के साथ साथ आप लोगों के लिए GS के अलग अलग सब्जिक्ट की प्लेलिस्ट अवेलेबल है जैसे CSAT के आप लोगों के पास प्लेलिस्ट होगी और हिस्ट्री की प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी जो की बिल्कुल फ्री होगी वो आपको हैं जो आप लोगों के लिए लाए गए है जासर अकैडमी फॉर आईएस के द्वारा जो जिन पर कोर्सिस को जासर खुद पर्सनली मेंटॉर करते हैं खुद उसको रिलेट करते हैं जैसे कि जी एस का प्री प्लस मेंज बैच अगाई जा रहे हैं जासर खुद तैयारी किसे जीए जैसे कि मेंस का भी आंसर आइटिंग का टेसीरीस बैच चल रहा है और प्रीम्स का भी टेसीरीस और चल रहाए गाईस जो आपको हमारी अप पर टेसीरीस प्रॉवाइड की दालेंगे तो Play Store से आपको वो आप मिल जाएगी आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं वहाँ पे आपको Prelims की Test Series का Access भी मिल जाएगा और उसी के साथ साथ इतनी भैतरीन आप है कि आपको वहाँ पे Study Tools भी अवेलेबल हैं कि आपकी जो Study है आप उसको ट्राक कर सकते हैं कि आप कितना time effectively study कर रहे हैं तो इस आपको ज़रूर जोइन कीजेगा डाउनलोड कीजेगा और वेबसाइट भी अवेलेबल है उस वेबसाइट पे भी आप जाके सब कुछ एकसेस कर सकते हैं जो की आप पे अवेलेबल है राइट जासर एकाडमे को रेगिलर्ली फॉलोग करते रहीएगा जासर दानलोग को योग मेरी आवास आरही है तो प्लीज मुसकरा कर जबाब देदे okay all right good morning to all of you Radhe Radhe, Jai Shri Ram, Namaskar, Avinannan okay all right good morning good morning good morning namaskar चलिए कल हमने क्या कहानी शूरू की थी कल हमने देखा था कि किस तरीके से आपका एवक जो है वो अपना यह जोड़े क्या आप जोड़े कि आप आप सभी लोग अच्छे होंगे मैं सम्मीद करता हूं और अब हम बात करने वाले हैं हमारे एवक साब की और एवक साब को हमने देख लिया था और एवक साब क्या गर रहे हैं वो भी हमने देखा था कि एवक साब का कंटुरूशन जो है मिनमावारे है मिमोरियल क्यों है क्योंकि हमने देखा था ना केवल वो घृत्व मिनार की शुरुआइट करते हैं बल्की वो दिल्ली सामराज का संसापक कहा जाता है वो एक great व्यक्ति है that is the genius successful army hero who travel from slave to sultan देखे ये व्यक्ति जो है वो आर्श दाटमी निचले स्थान से आया है ठीके बिल्कुल एकदम tops दाटमी ठीके और top तक पहुचा है तो ये हम ऐसे कह सकते हैं बिल्कुल उसने एक सफर तैय किया है गुलाम से लेकर सुल्तान तक ठीके तो द्यान देना गुलाम we can say that अमीर खान से लेकर ये बने हैं आपके सुल्तान तक ठीके सुल्तान मिर्जा ऐसे हम कह सकते हैं ठीके तो कहानी जो है वैसे इस तरही के से बनने की है और इस तरही के से इनके बारे में कहा जा रहा है और ये गौरी के सबसे सक्सेस्फुल स्लेव में से एक है ये है आपका कुति बुद्दीन है इसलिए लेन्पल साब जो है वही कहते हैं अच्छी बहावना वाला वेक्ति था बहुत सारी चीजे बात इनके बारे में कह सकते हैं आप इसको आसानी से समझ सकते हैं इसमें कोई इशू नहीं है समझने वाली बात थीके तो तुद्दीन एवक जो है वह एक खास करेक्टर वाला वेक्ति है और उस खास करेक्टर वाले वेक्ति के द्वारा ही फांडेशन रखी जा रही है दिल्ली सल्थनत की और दिल्ली सल्थनत की फांडेशन रखी जाएगी और आगे हम देखते हैं तो वो चीज़े देखने को मिलेगा आशिरवादी शिरवास्तव जी कहते हैं कि सबसे बड़ा उसका अचीवमेंट ये था कि उसने क्या किया कि जो relations है गजनी से जो गजनी empire था उसने उसने वो relations जो है उनको हटाया या उनको अलग किया ये सबसे बड़ा उसका अचीवमेंट रहेगा क्योंकि वो वहाँ से डोमिनियन स्टेट्स के पॉइंट अफी से हम उसको समझ सकते हैं कि कहीं ना कहीं जो है वो empire जो था वो अगजनी के अंतरगत आता था बड़ यहाँ पर इस चीज को इन्हों ने दूर किया या हटाया तो दिस वाज़ ग्रेट अचीवमेंट आप दा कुत्बदीन एवग और ही इस आलसो कंट्रिबुटिंग इन डिफरेंट काइंड आफ आर्किटेक्चर एस वेल ठीक है आर्किटेक्चर से पॉइंट अभी से भी हम ने देखा तो देखे अब कहानी शुरू करते हैं हमारी एक कुत्बदीन एवग और कुत्बदीन एवग के बाद हमारे जो नेक्स जो रूलर होंगे उनका नाम होगा आराम शाह आराम शाह को बड़े हम आराम से निकाल लेंगे ठीकिए मैंने हाथ कुछ टूलर्स के नाम अलग से स्पेशल रखने की कोशिश की है just to understand the situation and the scenario करेक्टे हलागी आपको NCRT में देखने को नहीं मिलेंगे तो थोड़ा की मैं आपको बार बार यही बोलता हूँ कि हम जो है NCRT तो फॉलो करी रहे हैं बट NCRT के साथ मैं इसको NCRT प्लस कहूंगा तो जादा बैतर होगा I hope you are getting the points what I am saying तो आराम शाह को बड़े आराम से निकाल देंगी क्योंकि सत्ता जो है इनके बाद आती तो है बट आराम शाह जो है इतने आराम से निकाल जाएंगे कि हम उनकी चर्चा नहीं करेंगे इसके बाद आएगा और यहां पर हम देखते हैं He is going to founded the 40 peoples एक दल बनाता है जिसको 40 peoples का दल कहा जाता है इनके बहुत सारे contribution है We will discuss in letters That means हम तोड़ा detail में हम देखेंगे discussion करेंगे इनके बारे में इल्तुत्मिश के बास सत्ता में कुछ समय के लिए रुकनित दीन फिरोशा देखने को मिलेंगे बट रुकनित दीन फिरोशा जो है वो आपके देखने को मिलेंगे कि बहुत ही आराम से चले आएंगे जैसे हमने देखा है कि आराम शाह बड़े आराम से चले जाते हैं तो we don't have to remember ठीक हम इनको याद नहीं रखना मैंने उनको रखा हुआ है कि क्या होता है कि कई बार कहानी सिच्वेशन में ऐसे मोड आ जाते हैं कि वहाँ पर आपको करेक्टर को यूज करना पड़ता है तो that's why I mentioned the name of the रुकनुदीन फ्रोश शाह और राइट समझ मैं आएं कि नहीं है इसके बाद हम देखते हैं कि इसके बाद आएंगे रजिया नाम जो सुनाई होगा रजिया सुल्ताना that is the receive daughter of the इल्तुत्मिश इल्तुत्मिश की बेटी होंगी और वो सत्ता में आएंगे यहां पर इसके बाद जो है आपको कोई और भी रूलर्स देखने को मिलेंगे बहराम शाह, बहराम शाह के बाद मशूद सहा, मशूद सहा के बाद आपको देखने को मिलेंगे नासुर्दीन तो all these three rulers ठीके हम इनके बारे में ज़्यादा detail नहीं discuss करेंगे कितने unique और बड़े नाम हैं बिल्कु साही का आप नहीं ठीके थोड़ा सा किसे कहां आपको देखने को मिलेगी तो नासुर्दीन महमूद के time पर एक व्यक्ति जो है वो second important person हो जाता है और वो second important व्यक्ति जो है वो है आपका बलवन बलवन जो है वो कुछ जादा बलवान हो जाएगा और सत्ता में आएगा 1266 में 1266 और मोटे तोर पर इसका time period हम यदी कहें तो 46 से 86 तो कोई गलत भी नहीं होगा तो यदी आप थोड़ा सा गौर फर्माएंगे तो आप देखेंगे कि we will find out the different different colors that is blue and the black लेकिन मैं जो बात करने वाला हूँ मैंने खास आशकों की ही बात करूँगा तो यह जो हमारे जो blue में आपके जो चमकते वे दिखाई दे रहा है हम उनकी ही चर्चा करने वाले है all right समझ मैं कि नहीं है हाँ we will that means use these other rulers names to understand the scenario scenario को समझने के लिए हम जरूर उनका उपयोग करेंगे तो कच्रा का उपयोग supporting elements में use किया जाता है ठीक है तो यह कुछ comedy करेंगे ऐसा क्या सकते है main hero तो कौन है like these one two three तो यह हैं आपके main hero और बागी के हैं side hero to understand ऐसा होता है ना आपका movie में रख लिया जाता है तो कुछ ऐसा ही scenario इनके साथ में देखने को मिलेगा चलिए तो कहानी शुरू करते हैं इल्तुत्मिश अब देखें इल्तुत्मिश को कहा जाता है actual founder of the दिल्ली सल्तना दिल्ली सल्तनात की वास्विक सत्ता की जो शुरुआत कर रहा है वो कौन कर रहा है वो आपका इल्तुत्मिश कर रहा है अब देखे ये क्या करता है अपनी capital जो है उसको shift कर देता है और अपनी capital को shift करके कहां लेके आता है दिल्ली लेके आता है अब इसके पीछे भी एक reason है इसके पीछे भी एक reason ये है यहाँ बर हम देखेंगे कि वो capital पहले lahore हुआ करती थी and lahore that is in the north west directions वो आप देखेंगे lahore जो है यहाँ से हम देखेंगे कि north west directions में करक्टे और इसी समय हम थोड़ा सा देखते हैं कि जो आपका central Asia है या क्या सकते हैं ख्वारिज्म के आसपास वाले sections में आपको देखने को मिलेगा कि मंगोल जो है वो कुछ जादा परिशान कर रहे हैं and because of the BC मंगोल मंगोलाइट्स ये अपने capital को shift करने की कोशिश करेगा और shift करने के बाद जो है वो दिल्ली की ओर आ जाएगा और दिल्ली आपको यहाँ द दूसरा क्या है कि इसकी foundation रखता है और मंगोलों से भी बचता है तो देखिए यहाँ पर क्या है वो कहते हैं कि अभी घर बसा नहीं लुटेरे पहले आ गया अभी दिल्ली बसी नहीं है कि मंगोल आना शुरू हो जाएंगे और मंगोल जो है वो empire को थोड़ा सा impacted करने की अब इनके सामने कुछ चुनौतियां वही है एक चुनौतियां वही थी जो हमने देखा जैसे हमने देखा था कि एबख के सामने बहुत सारे challenges है challenges कौन से थी that means ठीके उसके प्रतीद अंदी उसके जो जो गुलाम जो है या जो उसके rivalries है वो उसको challenge कर रहे हैं वो गुलाम वो भी चाहते हैं कि सत्ता में वो आ जाएं क्योंकि एबख के मरने के बाद इल्तुत्मिष सत्ता में आ जाता है तो सत्ता के पास इल्तुत्मिष के पास जो है वो challenge होता है और वो इसको किस तरह किसे निपड़ता है ठीके तो वो क्या करेगा अब देखे वहाँ पर हमने क् इस वहर भी करेगा है ना relations तो है ही ठीके लेकिन relations पर जादा focus ना करकर वैवाहिक जो आपकी संबंद उस पर जादा focus नहीं करेगा बाकि यह जो है वो थोड़ा सा दूर दर्शिता को बताता है तो अभी हम सीखेंगे समझेंगे किस तरीके से कहानी आपको देखने को इलतुषमिष और इलतुषमिष इस एक्चल फाउंडर ओफ दिल्ली सल्तना दिल्ली सल्तनत के वास्तविक संसा पक कहे जाएंगे ठीके यह बिलकुल इनका रियल फोटो है आधार कार्ट से लिया गया समझ मैं है गिन्या है देखो वैसी यह दा लग रहा ना आधार बदायू का यह सूविदार होता है बदायू that is a place नियरिंदा उत्तरप्रदेश के आसपास वाले section में यहाँ पर आपके सत्ता में है और एवक के टाइम पर यह सूविदार होते हैं बागे हमने देखा ही था कि यह relatives होते हैं किसके इनको कहा जाता है गुलामों का गुलाम गुलाम इसलिए कहा जाएगा गौरी गौरी का गुलाम कौन है आपका एवक और एवक का गुलाम कौन है इलतुतमिश ठीके तो यह कहानी हमें समझ में आ चुकी है और यह कह सकते हैं तो बहुत अच्छी जगे मैं एक बार गया हूं बदायू ठीके तो इलवरी तुर्क ज ठीके तो यहां से हम समझ सकते हैं ठीके बिलॉंगिंग टू दा समसी डाइस्टी तो यह थोड़ा इनका परिचे हो जाएगा जो हमने देखा है जो उनके आधार काट का फोटो लिया है तो वहां से इंफॉर्मेशन भी ली जाए तो इंफॉर्मेशन से हमें समझ में आ इसके अलावा इनके बारे में कहा जाता है कि he was a very that means very great soldiers अच्छे नायक होते हैं अच्छे आपके सैनिक होते सर आप कहां आए हैं बदायू अमझी मैं यह पढ़ाने के पहले मैं जॉब में था और आई वाज इन दर यूपी ऑल्मोस ठीक है मैंने अल्मोस पूरा यूपी घूमा हुआ है ठीक है और कानपुर है अपका एटा इटावा इस सारी चीज़ें मैं घूम चुका हूँ ठीक तो इसलिए मैं वहां से परिचित हूँ ठीक है तो हलागी छोटी जगह है ज्यादा बड़ी नहीं है लेकिन मैं गया हूँ वहाँ पर करेक्टे तो यह थोड़ा सा आपको देखने को मिलेगा कभी ऐसा कोई सगा नहीं जिसको हमने ठगा नहीं ठीक है ऐसी कहानी आपको पता होगी यह कानपूर के लड़्डू का ठग के लड़्डू है वो कहे जाते हैं कानपूर में फीमल से काफी समय हो चुका है ठीक है तो वहां काफी यह चलता है शायद आपको पता हो कानपूर में आगरा वगरा का तो आपको पदा ही होगा बनारस में आपको देखने को मिलेगा पान वाला सेक्शन अलीगड के ताले हैं बहुत सारी ऐसी जगह हैं जो बहुत ही अच्छी है तो कभी दुबारा आएंगे तो फिर मिलेंगे ठीक है ना चल्ड हाँ गोरकपुर भी आया आए रिमेंबर गोरकपुर एस वैल ठीक है गोरकपुर मैं जरगेता नाम याद नहीं आ रहा मुझे बट गोरकपुर मैं आया हूं ठीक है तो हम देखते हैं वन्टू धापीज ठीक ही वास फाइटिंग विद था बदायू का पेड़ा कानपुर के फेमस लड़ो बिलकु किसी रहा किसी विशेस्ता के लिए famous है यह सब जो है वो मुझे बड़ा वाच्छा लगा वहाँ पर ठीके चलिए तो आगे देखते हैं हम देखते हैं कि गौरी जो है that means इसे free कर देता है दास्ता से जैसे हमने देखा था जो slavery system है या slave है और वहाँ slave से जो है इलतुतमिश को that means free कर दिया जाता है ये खोखर के दोरान खोखर एक community होती है tribal community होती है और ये tribal community क्या है कि battle करती रहती लड़ाई जगड़ा करती रहती और लड़ाई जगड़ा करेगी तो क्या होगा कि इलतुतमिश को खुश होकर इसको free कर देती है अब देखे यहाँ पर क्या है कि इसी क समय ही आकरमन कारी आ रहा है ठीक है और आकरमन कारी आ रहा है मंगलाइटश है और वह यहां पर पाबर में आने की कोशिश कर रहा है ठीक है तो थोड़ा सा यह मैप को छोड़ दीजेगा इस मंगोलाइट्स की कहानी को थोड़ा हम समझ सकते देखो situations क्या है challenges क्या है challenges यही है सबसे पहला तो यह है कि हमें अपने प्रतिद्वन्दी rivalries के साथ जो है वो निपटना है क्योंकि यह challenge कर रहा है लगातार सत्ता को पावर को एक तो यह challenge दो जाएगा दूसरा हम देखेंगे कि how the business administrative reforms यहाँ पर यह क्या करने वाले है administrative reforms जो है वो कैसे करेंगे क्योंकि इसी को लेकर वो क्या करेंगे एक system लेकर आएंगे जिसको कहा जाएगा इकता system ठीके यह एकता system हम देखेंगे इसके अलावा administration से related यही क्या है वो coins में भी reforms करकर आने लेकर आने वाले है तो administrative के reforms के लिए वो 40 अमीरों का अदल बनाएंगे coins के लिए वो हम देखेंगे जीतल इमम टका यह introduce किये जाएंगे क्योंकि यह जो है वो abok जैसे नहीं है abok जो है वो cut up पथा pure cut up पथा हो ठीके यह थोड़ा क्या है कि cut up type जीसे तो है लेकिन यह cut up के साथ साथ जो है reforms को भी लेकर लेकर आता है और बहुत सारे coins introduce करता है जीतल और टका तो सत्ता में आने के साथ इनके पास बहुत सारे challenge है और challenge हुए तो यहाँ पर हम देखेंगे mongolites ठीके और mongolites जो है वो कुछ इस तरीके से double up हो रहा है तो मैंने एक map रखा हुआ है just to understand how the mongolites is going to double up in the this particular sections ठीके यह रहा आपका भारत, हिंदुस्तान ठीके और इंदुस्तान से उपर आप देखने को मिलेंगे चाइना, यह वहान वो चाइना क्या एक्चली वो coronavirus वाले यह सा कहलो ठीके जादा अच्छा लगेगा and this is a part of the mongolites ठीके, mongolites जो है वो यहाँ देखने को मिलेंगे तो 1223 के असपास हम देखेंगे लगबाग लगबाग यह इस तरीके से डबल अप हो रहा है आगे देखेंगे यहाँ पर आप देखेंगे कि इनका empire जो है वो लगातार बढ़ता जा रहा है और जब empire लगातार बढ़ता जाएगा तो हम समझते हैं भाई की सीरीस ही बात है कि they want to come in India यहाँ पर इंडिया की और आने की कोशिश करेंगे यहाँ पर एक ख्वारिस्प का एक रूलर होगा और वो रूलर जो है मंगवर्नी है या मंगवर्नी जो है तो यह भी empire उनका चला जाएगा और इस तरह के से इनकी expansion हमें देखने को मिलेगी हलागी हम China UPSC की तैयारी नहीं कर रहे है तो China की चर्चां हम नहीं कर रहेंगी कि सर यह कैसा हो रहा बट इसका impact हमारे political conditions पर देखने को मिलेगा हाँ हाँ मंगोलिय चंगेज खान वाला फिल्कुल राजवीची यार राइट ठीक है इनका empire आपका divide हो जाएगा कुछ इस तरह के से हम देखते है तो यह मॉटे तोर पर एक view हमें समझ में आ चुका है चंगेज कान इस expanding the empire यह हम कह सकते हैं यह चीनी जो है यह virus जो है लगातार फैरा रहे है और फैला रहे हैं तो ये इंडिया में भी आने की कोशिश करेगा और इंडिया में कव आएगा कैसे आएगा वो हम थोड़ा एक सिक्वेंस के साथ समझ सकते हैं अल्राइट समझ वाया है कि नहीं है अब ये ये भी एक मैप रखा हुआ है हलाकि इसकी जुरुरत नहीं पड़ेगी जब आप पूराना वाला मैप समझ चुकी है ये प्रीवियस वाला मैप रखा हुआ था ठीकी देखो पहले करेक्टर को समझ लो स्टोरी को समझ लो स्टोरी क्या कहती है स्टोरी के किरदारों को समझ लो स्टोरी के किरदार में हम सबसे पहले देखते हैं कि we have the iltutmish just मेरे पीछे दिखाई दे रहा है जिसका नाम है iltutmish कहाँ पर बैठा हुआ है डेली में बैठा हुआ है इनको एक challenge कर रहा है challenge कौन कर रहा है इनके ही slave और इनके slave मतलब कह सकते हैं यह वो है जो हमने देखा था मुल्तान मुल्तान में बैठा था जिसका नाम है कुवाचा कुवाचा भी चाहता अपने सपने देख रहा है कि हमारे भी अच्छे दिन आएंगे हम भी कभी क्या है कि 30 रुपए का petrol भरा पाएंगे हम भी कभी दिल्ली में जो है सब्ता में आपाएंगे ठीक है जैसे हमारे यहां के जो MLA बगरा होते हैं वो सोचते हैं कभी हम सांसत बनेंगे कभी हम दिल्ली में जाएंगे कुछ ऐसा सेनारियों देखने को मिल रहा है अब देखिए दूसरा यहां पर क्या है आपका मिंग बरनू या कह सकते मंग बरनी करके एक आपका रूलर है तो यह वहां पर रूल कर रहे है और यह है आपका चंगेज खान चंगेज खान is looking like this चंगेज खान जो है वो मंगुलाइट से और चंगेज खान जो है वो अपने एमपार का expansion करना चाहता है जैसा अभी हमने map में समझा और एमपार का expansion करेगा तो चंगेज खान आएगा और चंगेज खान कुछ इस तरीके से दिखाई देते हैं अब देखो चंगेज खान दिखाई तो ऐसे दे रहे हैं लेकिन चंगेज खान का character कैसा है चंगेज खान का character actually कुछ इस तरीके से है समझ में आए कि नहीं है तो चंगेज खान का character जो है मुगेंबो टाइप से है मुगेंबो खुश हुआ और मुगेंबो खुश होकर क्या कर रहा है अपने empire का expansion कर रहा है समझ में आए हैं ठीके यह क्या है missile लेके और आते हैं और राइट समझ मैं Mr. India कहा है Mr. India कहा है और इस चक्कर में यह क्या करते हैं चंगेज खान जो है वो खुश में की ओर चले जाते हैं और खुश में का जो शाशक है Ming Bernu ठीके यह Mang Berni that is going to that is looking for the help वो क्या करता है he is looking for the help और वो help के लिए जाता है कहाँ पर दिल्ली के शाशक जिसका नाम है इल्तुत्मिश इल्तुत्मिश के पास यह जो है भाग कर आता है क्यों? क्योंकि उनके पीछे कौन पड़े है मोगैमबो मोगैमबो बोलता है मैं तुम्हारे उपर मिसाइल छोड़ दूगा ठीके मतलब समझ यह होंगे न ठीके और यहाँ पर यह भागते हुए इसके पास चला जाएगा इल्तुत्मिश के पास इल्तुत्मिश क्या बोलता है सौरी I cannot help you मैं आपकी मदद नहीं कर सकता हूँ क्योंकि इसे भी मालू है भाई इसके पीछे कौन पड़ा हुआ है मगैंबो नाम तो सुना ही होगा चार-चार मिसाइल लेके पड़ा हुआ है और यह चार मिसाइल छोड़ देगा तो भाई क्या होगा दिल्ली अभी अभी बसी हुई है और यदि इसमान मगैंबो ने मिसाइल छोड़ दिया तो क्या होगा आपको भी पता है ऐसी बात या ऐसा सिचुएशन या ऐसा जो सोचना था किसका इल्थित्मिश का और इसलिए कहलेता है हम आपकी मदद नहीं करेंगे ठीके चलो भाई कोई दिक्कत नहीं है ठीके इनकी मदद नहीं की अब क्या करता है ये जो रूलर है वो क्या करता है वो रुख करता है कुबाचा की और कुबाचा को क्या करता है ठीके उसको लगता है कि भाई इलतुतमिश ने हमारी मदद नहीं की है तो शायद कुबाचा भी नहीं करेगा आगे चलकर एक काम करते हैं कुबाचा को ही निप्टा देते हैं और कुबाचा को वो क्या करता है वार डेकलियर करता है और वार डेकलियर के बाद कुबाचा को निपता दिया जाता है तो इस इस अबिसली फॉर्कास्टिंग ऑफ दिस रूलर्स ठीक है इल्टुतमिश का ये दूर दर्शिता का परिचे देखने को मिलता है वो नाकेबल अपनी कंट्री को बचाता है मुगेंबो के खतरे से बलकि he is he having his same kind of the qualities to handle the rivalries जो उसका एक rivalry है जिसका नाम है कुबाचा उससे भी वो निपड जाता है ऐसा सिनारियो जो है वो इल्टुतमिश के मन में था और उसने उसको execute किया और finally he saved his country और वो अपनी country को बचाने में सफल रहता है आगे चलकर क्या होता है आगे चलकर ये होता है कि मुगेंबो जो है जो खौरस में के पीछे पड़ा है तो वो उसको भी निपटा देता है तो एक ये निपटा एक ये निपटा और जो मंगुलाइट्स है या मंगुलाइट्स जो है आपके जो मुगेंबो है वो फिर क्या होते हैं कि इंडिया की बॉर्डर पर नहीं आते हैं या इंडिया की छित्र में नहीं आते हाला कि मंगुलाइट्स जो है लगातार अटैक करते रहेंगे आने वाले समय में लेकिन फिर भी he wants that means that he was able to save his country और इस तरह के से उसकी country save हो जाएगी वह अपनी country को save करने में सक्षम हो पाएगा यह हमें थोड़ा साथ देखने को क्या हो रहा है इसको एक मुट झाल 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 तो we can say that कि he was able to save his country just recently उसने अपनी country को बनाया था और इस तरीके से इलतुतमिश ने जो है ना केबल मगेंबो से अपनी country को बचाया बलकि जो इसके राइवरीज हैं जो उसको चैलेंज कर रहे थे उनसे भी वो निपटने में सक्षम हुआ और इलतुतमिश इस तरीके से इस situation को handle करता है तो यह थोड़ा सा हम ऐसा समझ सकते हैं सबसे पहले तो हम देखेंगे कि जो मंगवरनी है या मंगवरनी है उससे उसकी मदद नहीं की और finally जाकर क्या करता है कि वो अपने empire को बचा देता है वो आपको देखने को मिलेगा यल्दोज के द्वारा ठीके और उसका जो challenge है that is going to ended by the battle of तराइन 3rd ठीके अभी हमने देखे battle of तराइन 1st देखा second देखा and the third देखा और तराइन का battle जो है वो आपको तीसरा देखने को मिलेगा वो आपको यहाँ देखने को मिलेगा that is in between the ताजुदीन, यल्दोज and the इल्टुत्मिश और इल्टुत्मिश इस battle में क्या करेगा यल्दोज को हरा देगा समय है 1216 तीकि 1516 की आसपस की समय की बात है और इस तरही के से finally हम देखते हैं कि इन्होंने ना केबल अपने राइवरीज को हटा दिया बलकि यह अपने एंपार का expansion भी कर रहा है तो यह इनका quality होगा जबकि पिछला ruler जा जो आपका जो एवक था वो कैसे आपका अपनी country को save कर रहा है या अपने challenges को हटा रहा है वो हमने देखे थे वो आपको देखने को मिलेगा जो है वो आपकी marriage policies को adopt करता है ठीके इस तरीके से इस तरीके से वो अपने इस matter को solve करने में सफर रहा है अब देखें आप देखेंगे कि यह matter तो solve हो चुका आपकी जो rivalries है वो तो खतम हो चुके अब आपके पास challenge क्या है अब आपके पास challenge है administrative reforms ठीके तो वो आप administrative reforms की होर जाएंगे और ये इल्दुत्मिश्च के जो है वो कही ना कहीं अपने जो प्रशाशनिक सुदार है उनको करेंगे तो ये उसके कुछ कारे हो जाएंगे जो मैंने आपको यहां लिखे हैं that means ठीके वो अपने विरोधियों को समाप्त कर लेगा and the power of the opponents ठीके वो आपकी positions को जादा मजबूत करता है mangle अक्रमनिकारियों से अपनी country को save करने की कोशिश करता है इसके अलावा empire को भी expand करेगा ठीके यह थोड़ा-थोड़ा हम देख लेते हैं कुछ जगे है वो जीत लेता है 1228 के असपास मुलतान और सिंध जो है उसके अंडर में आ जाते हैं इसके बाद हम देखते हैं कि Bengal and Bihar that is also in the control of the Delhi Delhi कब आ जाएगा और यह अजमेर, संबल, नागपोर, गौालियर, रंतंबोर, बायाना यह सब जो जगे हैं वो जीत लेता है यह कुछ खास नहीं है ठीके यह तो आप समझी जाएंगे ठीके मुटे दोर पर हम यह सा समझें कि इलतुतमिस जो है काविल वेक्ति है और काविल वेक्ति जो है वो नाकेबल अपना दूर दर्शिता का परिशे दे रहा है और दूर दर्शिता के सांसना चैलेंजिस को भी खतम करते हुए अपने एमपायर को एक्स्पेंड कर रहा है ठीके तो यह दुवारा हम देखते है अब यह क्या करता है यह एक तुरकाने चहलगानी का गठन करता है देखे एडिमिनिस्टिटिव रिफॉर्म्स के तहद वी आर डिसकसिंग तुरकाने चहलगानी तुरकाने चहलगानी का मतलब यह है चालीस अमीरों का दल देखो अब इसको कैसे संद्धेंगी सत्ता में कौन है? सुल्टान कौन है? सुल्टान जो है वो है आपका इलतुत्मेश और सुल्टान को सपोर्ट चाहिए we can say that की सपोर्ट कैसे मिलेगा? सपोर्ट मिलेगा मनी के दोरा, पैसे के दोरा अभी अभी हम क्या है बाहर से आए हैं और इंडिया के लोग जो है वो उसको सपोर्ट करेंगे नहीं करेंगे इस चीज की बात या इस चीज की चर्चा हमें यहां देखने को मिलेगी और उसे सपोर्ट चाहिए money money क्यों क्यों क्योंकि हमने अल्रडी देखा है equals to e बैसा होगा तो कहीं ना कहीं हमें देखने को मिलेगा we will expand the empire और empire को जब expand करेंगे तो वही तो आपका उदेश है तो cdc बात है because जो है वो अपनी economical conditions को ठीक करने के लिए एक supporting दल बनाता है एक सहयोगी दल बनाता है and this group is of the people is called the तुर्काने चहलगानी जिसमें 40 अमीर होते हैं आमीर वर्ग का मतलब कहलो अमीर वर्ग कहलीजे जो support करने वाले हैं और इनकी सहयता से 40 लोगों की सहयता से वो क्या करना चाता है सल्तनत को जो है एक अच्छा सुल्तान देना चाता है और जब सुल्तान देगा तो वो जो है उसको support करेंगे ऐसा उसका मानना है इसको आप ऐसे ही समझ लीजिए जैसे आज की डेट में हम देखते हैं elections होते हैं और elections के दौरान चंदा दिया जाता है चंदा कौन देता है अमीर वर्ग देता है अम्बानी देता है अडानी देता है और इसके बाद ये 40 अमीर के दल जो है वो सुल्तान को नियंतरित करते हैं तो अभी तो देखिए सुल्तान क्या कर रहा है मदद ले रहा है ठीके during the time of the election CDC बास ऐसा समझ दीजे और आगे चलकर ये 40 जो हैं वो सुल्तान को कंट्रोल करेंगे ये अभी आगे कहानी आएगी नियंतरित होगी समझ में आया की नहीं आया है ठीके और एक व्यक्ति लात मारेगा तो इधर फुटवाल चला जाएगा इसका मतलब क्या है सुल्तान जो है वो एक गेंद की तरह हो जाएगा और गेंद जो है उस पर लात मारेंगे 40 लोग क्योंकि 40 लोग जब यदि फुटवाल पर स्ट्राइक करेंगे तो होगा क्या सुल्तान जो है वो सुल्तान नहीं रह जाएगा ठीके वो आप देखे दैट मीस की वो व्यक्ति जो है उसकी प्रतिष्टा कहां चले जाएगा उसका प्रस्टीज कहां चला जाएगा और सुल् हमने बनाया नाम है 40 that means तुरकाने चलगानी ठीके एक काम करो ना रहेगा बांस ना बजेगी बांस भी सबसे पहले इस तुरकाने चलगानी को ही खतम करो क्योंकि इसने सुल्तान को एक गेंद बना दिया है सुल्तान गेंद नहीं है सुल्तान सुल्तान मिर्जा है भाई ठीके जो मुंबई पर राज करता है जो दिल्ली पर राज करता है ऐसा हम कह सकते हैं और बलवन इस चीज को बताएगा कि सुल्तान जब आएगा तो आग को क्या करना होगा उसको जुकना होगा उस सामने वाले वेक्ति को उसके हाथ और पैर को जो है वो आपको चूमना होगा ये है सुल्तान की प्रस्टीज समझ में आया की नहीं है जैसे आज की डेट में हम देखते हैं कि हमारे सुल्तान आते ह तो लोग जो है वो खड़े हो जाते हैं आपका जो आपका जो आपका जो नाशनल एंथाम है वो आपका बजना शुरू हो जाता है कुछ इस तरीकी की सिचुएशन्स आपको देखने को मिलती हैं हमारा सुल्तान जो है बहुत ही आटमीस खास है और वो एक बड़े महल में रह लेकिन सिचुएशन्स आपको समझ में आ चुकी होगी he is going to stabilize the 40 peoples and they are helping to the sultans to creations of the दिल्ली सल्तनत और दिल्ली सल्तनत की बनाने में इनका योगदान होगा लेकिन आगे चलकर क्या होगा इसकी महक भी आपको आना शुरू हो चुकी है ठीके हलवा बनेगा लेकिन महक पहले आ जीतल यह टका और जीतल नान की जो है वो coins चलाते हैं टका जो होता है वो आपका चांदी होता है ठीके जीतल जो होता है वो आपका copper का coin होता है आप लोगोंने ताजी चार्ट तो खाई होगी यह ऐसे याद रख लेना ताजी चार्ट करेक्टे ता से copper आएगा जा से जीतल चार से आपका चांदी आएगा टा से टका आएगा, समझ में आया कि नहीं है, ठीके चाट खाते समएं, आप ल्टुत्मिस को जरूर याद रखेगा और मुझे भी कर सकते हैं, ठीके तो इस सराएं के से हम याद रख सकते हैं, हम के बर 40 अमीरों के दल पर नहीं रुकेंगे we are going to introduce a system and this system is called the IKTA system IKTA system क्या है उसको थोड़ा हम समझते हैं और इस तरीके से क्या करता है वो अपने empire को IKTAओं में डिवाइट कर देता है empire को डिवाइट कर देता है और वो वेतन के बदले में जमीन देता है तो यह कहानी तो हमने पीछे ही देखी है कि जमीन जो है वो मिल रही है और यहां पाद जो है लेकिन empire के point of view से देखा जाए तो IKTA क्या है IKTA system जो है वो हम तोड़ा समझ लेते हैं It's a word that is related to the Arby language अर्बी भाषा का एक शब्द है जिसका अर्थ होता है भूमी का टुकड़ा या भूमी का खंड या block of the lands we can say that और या भूमी का खंड पर जो है वो साशन करता है कौन IKTAदार ऐसे कह सकते हैं जैसे तहसील होता है तहसील में तहसीलदार होता है similar like that और दिल्ली सल्तना जो है वो कई IKTAओं में बटी होती है मतलँ हम कह सकते हैं ये इसके भाग होते है ठीके जैसे आप देख लीजे इंडिया है ऐसा उपर मान लीजे और इंडिया में स्टेट हैं कितने हैं 28 स्टेट है और उसी तरह के से IKTA है हमने पहले पहले देखा था ये चक्र हुआ करते थे अब जो है दिल्ली सल्तनाथ में आगा है तो इसे कहा जाएगा IKTA और ये IKTA का HEAD होता था IKTAदार या मुक्ती या बली ठीके तो मुक्ती या बली जो है वो उसके HEAD हुआ करते थे और ये टेक्स वसूलता है और टेक्स वसूलने के बाद क्या करता है देखो इसको ऐसे समय ली जे ये दिल्ली सल्तनाथ है दिल्ली सल्तनाथ के नीचे है आपका that means मुक्ती मुक्ती कौन है मुक्ती मतला HEAD OF THE IKTA है IKTA का HEAD होगा और ये क्या करेगा टेक्स वसूलेगा और ये टेक्स का एक हिस्सा जो है that means वो अपने पास रखेगा और एक हिस्सा जो है वो किसको दे देगा वो एक हिस्सा अपने पास सुख खुद रखेगा that means ठीके जो आपके रिफॉर्म्स हो रहे हैं जो व्याय हो रहे हैं जो expenditure हो रहे हैं उनको देना ठीके और इसका एक हिस्सा जो है वो क्या करेगा दिल्ली सल्तनत को भेजेगा ठीके अब ये पद जो है वो इस्थाई नहीं होते थे that is not on the BC कह सकते हैं permanent post ये क्या करता था इन्हें हर साल में ऐसा कह सकते हैं साल में या एक साल में क्या करता था ट्रांसफर करता रहता था पद जो है आप इस पद पर हो मुक्ती के पद पर तो ये ट्रांसफरवल जॉब थी यहाँ पर जिसे आज की डेट में हम देखते हैं कि जिले का जो वाधिकारी होता है उसे ज़्यादा देर टिकने नहीं दिया ज़्यादा देर टिकेगा तो क्या होगा करफ्शन को बढ़ावा मिलेगा और मुक्ती को ये लोग ज़्यादा रुखने नहीं देते थे और कुछ समय के बाद उसे क्या करते थे चेंज करते थे इसके पीछे कारण यहीं है कि ये जो है पावर्फुल ना हो जाए और अगल दिल्ली सल्टनत से के अंतरगत नहीं आएंगे दिल्ली सल्टनत के बाहर चले जाएंगे तो ऐसी सिचुेशन आपको देखने को मिलेंगी that's why they are going to that means the post is not permanent ये पोस्ट जो है स्थाइ नहीं होगी क्या वन्च के अदुकार पर राप्त होंगे वंचानुगाद बिल्कुल न नहीं मिलता है वैसा हम समझ सकते हैं और इस तरीके से उनको जो अधिकार दिये जा रहे हैं या कह सकते हैं वंच के आधार पर नहीं होंगे और राइट समझ में आया आगे चलकर बलबन नाम का एक रूलर मिलेगा और बलबन नाम का जो रूलर है वो क्या करेगा वो आपको द तो कंट्रोल दा मुक्ति जो आपके मुक्ति हैं उनको कंट्रोल करने के लिए वो ख्वाजा नाम का दिगार जैसे आप देखेंगे SP होता है है ना एक SP होता किसी बड़े शहर में और इनकी उपर एक बिठा दिये जाता है SSP ऐसा आप समझ दीजे तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं तो यह एक अधिकारी वाला सिस्टम आपको देखने को मिलेगा लेकिन एक विशेस बात यह है कि जब हमें आगे देखने को मिलेंगे फिरोशा तुगलग फिरोशा तुगलग ठीके और फिरोशा तुगलग के समय पर हम ने देखेंगे कि जो ये पोस्ट है ये जो पद जिनकी चर्चा हम कर रहे हैं अभी क्या है वो heredity के base पर नहीं है heredity rights applicable नहीं होते हैं लेकिन आगे चलकर फिरुशा के time पर ये post जो है वो heredity के आधार पर हो जाएंगी मतलब क्या होगा जो अयोग वेक्ति होगा incapable वेक्ति होगा वो क्या करेगा hold करेगा post पर और यही यही पर दिल्ली सल्तनत पर आरोप लगने लगेंगे कि भई वन्च के आधार पर आप ग्राहुल गांधी को जो है सत्ता दे रहे हो मेरी बात समझ में आ चुकी होगी आप लोगों को और जिसके पीछे गांधी लगा है यहां मैं से कह सकते हैं तो आयोग वेक्ति सत्ता में आना शुरू हो जाएंगे इनकापबल डूलर्स जो है सत्ता में आने लगेंगे और आयोग वेक्ति यदि आगए तो क्या होगा यह आप सब को पता है मेरी बात समझ में आ चुकी होगी तो फिरोशा तुगलक की पॉलिसी इस वन आफ दे रीजन्स ऑफ दिक्लाइन ओफ दिल्ली सल्तनाथ तो दिल्ल अभी की ववस्ता जो है वो बहुत जादा अच्छी है लेकिन आगे चलकर रूलर्स जिसमें मौडिफिकेशन कर देते हैं बाइ सत्ता का शाशा का रूलर है और वो सुल्तान जो है वो अपने हिसाब से कर देगा तो ऐसी सिनारियो ऐसा सिच्वेशन जो है इनके द्वारा जाएगा ठीके इसके अलावा ही इस गाइंड और ही इस गेटिंग दा सम्काइंड ऑफ रिकोगनाइजिशन या उथराइस लिटर्स फ्रॉं देखो अब बताईए एक बच्चा बोलता है सर लाइसेंस लेने की जूरत क्या है बिलकुल सही कहा हम जी हम इसकी चर्चा अब बिलकुल सही जा रहा है ठीके और लाइसेंस लेने की दुर्ड़त क्या होती है यह आप डचलाना से सूला साल या सत्रा साल में अपने गाड़ी चलाना सीख लिया हो ठीकिन फिर भी आप लोग जब 18 एप हुए होगे 18 प्लस तो सारे के सारे भाई जब आप 18 होँए तो आपने लाइसेंस के लिए अपलाई किया होगा और इस अशनल करे ड्राइविंग लाइसेंस और यह यह क्या है देखिए ऐसा समझ दिए कि आपको गाड़ी चलाना आता है लेकिन फिर भी आप लेटर क्यों ले रहे हो यह वैसे ही है दिल्ली सल्तनत में आप सुल्तान तो बन चुके हो लेकिन फिर भी आपको एक रिकोगनेशन सी या अथराइज लेना पड़ेगा लेकिन वो कौन देगा वो खलीफा देगा तो खलीफा यहां पर आटीओ का काम कर रहा है सीधी सी बात है आप ऐसा समझ दिए तो खलीफा is nothing but that is the person who is going to introduce a kind of the letter and this letter is called the authorized letter और जिसे कहा जाएगा अधिकारिक माननता पत्र और यह अधिकारिक माननता प्रप्त जो है वो आटीओ जारी कर जान देना 18 प्लस तो है किसी ने पूछा ही नहीं किसी ने एक दो अच्छा कुछ लोगों के आंसर आए तो यह इनके दोरा कुछ रिफॉर्म हो रहे हैं इसके अलावा क्या कर रहे हैं अब जब इन्होंने जब खलीफा से ड्राइविंग लाइसेंस ले लिया तो खलीफा क वो क्या करेगा इनको एक उपादी देगा एक टाइटिल देगा यहां मैंसे कह सकते हैं कि उसे वो रिकॉगनेशन या अथ्राइज लेटर दे रहा है तो उसके रिस्पेक्ट में वो क्या करेगा आमीर उल नासिर आमीर उल मौमीनीन डाट इसी टाइटल ठीके यह थोड़ किसको व्यक्ति को बोड देना है तो मैं आपको आपको आपके 18 प्लस कहने का उद्देश मेरा यह था आर्टिकल 326 यह था है जो है आप सभी जो है वोटर लिस्ट में रजिस्टर हो और जब हम जानते हैं कि हमें किसको बोड देना है किसको नहीं देना तो हम अपने बारे म और पर ये title लेते हैं खलीफा बहुत खुश होता है बुला बहुत बढ़ी आया और वो पुराना वाला था वो तो उसने क्या letter letter भी नहीं लिया और उसने तो हमारी बेजिती कर दी मतलब हमारा नाम भी उसने या तुम आए हो तो हम क्या करेंगे हम तुम्हें letter तो देंगे हम खलीफा का प्रतिनीदी बता दता है कि that is देखिए कि I am the representative of the खलीफा मैं खलीफा का representative हूँ कहां से पता चलेगा ये पता चलेगा आपको Twitter से और ये Twitter का काम कौन कर रहा है coins कर रहा है ठीके कल सुनाए बंद हो गया दा वाई Twitter है ना चिडिया ओड़नी पाई दी कल है तो ऐसा हम समझ सकते हैं कि ये coins पर नाम प्रिंट कराने का उद्देश क्या है कि पता चल पाए कि yes कि I have kind of the I have a some kind of the recognition letter that is issue-wide the none other than and that is a खलीफा खलीफा के द्वारा जो है वो दिया गया है इसके अलाव आप जब हम देखते हैं आप देखो एक सिनारियो और बनता है इनके टाइम पर ठीके इनके टाइम पर क्या होता है कि दिल्ली में ये साशन कर रहा है और दिल्ली आज की डेट में सफसेदा कहा लगी है आप देख ली दिये बंगाल में लगी की नहीं लगी है एक्चली बंगाल में हमेशा ये आग लगी रहती है ना बंगाल में आपको सिनारियो जो है वो पूरा complicated देखने को मिलेगा ही ठीके तो हमेशा क्या करता है बंगाल क्या करता है हमेशा ये ये कोशिश में रहता है कि भाई ये free हो जाए ठीके या एक independent ruler की तरह काम करें बंगाल का जो सिनारियो हमें देखने को मिलेगा ठीके तो दिल्ली सल्तनत के ruler जो हैं वो इस पर बड़े clear कर देते हैं 1230 में बंगाल पर क्या करते हैं ये अपना अधिकार स्थापित करते हैं और वहाँ पर नासुरुदीन महमूद को ये appoint कर देते हैं नासुरुदीन महमूद जो है वो इनका बेटा होता है ऐसा आप समझग लीए लेकिन बाद में जाकर क्या होते हैं कि ये सेना और यहीं से शुरुआत हो जाती है मकवरा निर्मार की ये वास काल्ड़ा फादर ऑफ टॉम स्टाइल मकवरा शेली का जनक भी कहा जाए तो कोई गलत नहीं होगा और आगे चलकर मकवरा इतने जादा बनाए जाते हैं कि आगे चलकर हमें एक खास मकवरा देखने को मिलेग ठीक ही जैसे हमने पिछले एपिसोड में देखा था कि कुतुबत दीरेवक जो है ना केवल फाउंडेशन रख रहे हैं आपकी जो मिनार की बलकि वो इस्थापती आर्गिटेक्चर में बहुत जादा इंटरस्ट ले रहे हैं और जब इतना जादा इंटरस्ट ले रहे हैं इतनी जादी सिनारियो आपको देखने को मिल रहा है तो यहां पर इनका जो कंट्रिविशन है वो बहुत जादा लाजबाब है CDC बात है और यही उसी चीज को कंट्रिविशन को आगे बढ़ा रहे हैं और हम यहां देखते हैं कि this is the starting of the tom या मुसूलियम हम कह सकते हैं और य इनके दोर आप पहला मकवरा देखने को मिलेगा सुल्तान गड़ी नाम तो सुनाई होगा सुल्तान गड़ी मतला सुल्तान का गड़ कह सकते हैं सुल्तान मिर्जा जो है वो यहीं से होते हैं ऐसा आप समझ लीजे और मकवरा नसुरुदीन महमूत का होगा यह हम देखते है इनका और ये दिल्ली में आज की डेट में शायर एक जगे भी है प्लेस भी है जहां आप जा सकते हैं ठीके बहुत सारा इशू बहुत सारी यह देखेंगे आई थी मेरे खाल से 315 नमर की बस जाती ही वहाँ पर ठीके पहले रहा करता था तो वहाँ पर एक बस जाया करती थी क कुछ ऐसा ऐसा है आपको देखने को मिल दाए ठीके बागी देखते रहे रहे न भाई ठीक और कुछ खास नहीं ठीके यह है वह आपका मकवरा जिसकी चर्चा मैं कर रहा था और थोड़ा सा इसके आर्किटेक्चर को देखने की कोशिश करें तो यह थोड़ा सा क्या है ठी यह थोड़ा सा आर्किटेक्चर से हमें थोड़ा सा देखने को मिलेंगे हाँ बिलकुल बेंजीन जो है वो केमिस्ट्री बाला तो वहीं से आप समझ सकते हैं कि ये कुछ ऐसा आर्किटेक्चर दे रहे हैं और ये आर्किटेक्चर आपको देखने को मिलेगा कहां पर ये सुल्तानगडी में क्यों है क्योंकि यहां पर हम देखेंगे एक वक्ती लेटा हुआ है जिसका नाम है नासुरुद्दीन महमूद नासुरुद्दीन महमूद का आधार कार्ड का नमर क्या है तो नासुरुद्दीन महमूद is nothing but he was the son of the iltutmish iltutmish वही है जिसने है चालीस हमीरों का दल बनाया है iltutmish वही है जिसने आपके जत्ता टका और जीतल बनाया है ठीके iltutmish वही है जिसने आपका इकता सिस्टम को शुरू किया and we have already understand ठीके कि यह क्या क्या कर रहे है that's all the iltutmish ठीके iltutmish के निर्मानकार की यदि हम बात करें तो सबसे पहला तो मख़वरा ही हमने देख लिया है कि भाईया मामू इसमें लेड़ जा ऐसा ऐसा ही शुरू कर रहे है ठीके इसके अलावा he is going to complete the architecture of the kutumbinaar kutumbinaar के architecture को यह पूरा करते हैं इसके अलावा he is making some kind of the contribution as well ठीके that is the Jawa Masjid Jawa Masjid बादायू में जो है वो इनी के द्वारा बनाई जाती है and he is going to construct a gate and this gate name is called the Atarkin, Atarkin का दर्वाजा जो है वो इनी के द्वारा बनाई जाता है that is in the Nagor, Nagor कहां है Rajasthan, ये भी आपको पता होना चाहिए ठीके, राजिस्तान में ये Atarkin का दर्वाजा बनाएंगे आगे चलकर, आगे चलकर का मुगलो के टाइम पर, मुगलो के टाइम पर एक वेक्टी आएगा जिसका नाम है अक्वार, और अक्वार क्या करेगा गुजरात को जीत लेगा गुजरात की विजए पराप करेगा और गुजरात को विजए पराप करने के बाद वो क्या करने वाला है वो मेमराइज करेगा मेमराइज किसको करेगा बला यार हमें काम करते हैं कि इस गुजरात की विजए के उपलक्ष में हमें गेट बनाते हैं एक बड़ा सा गेट बनाते हैं और उसकी याद में गेट बना दिया जाएगा और उसे कहा जाएगा बुलंद दर्वाजा लेकिन इंस्प्रेशन कौन दे रहा है आपका इल्तुतमिश दे रहा है इस तरीके से हम समझ सकते हैं यदि सीरी जीत जाओगे सब्सक्रतिक चलिए तो क्या हो जाएगा आहमदवाद गेट बना देंगे बैए आप जाएंगे कभी मौका मिले तो वहां पर आपको देखने को मिलेरा ठीक़राने इहमदवाद में आपको देखने को मिलेreichen तो इस तर狂की से आप देखेंगे six sigma bond ठीके remembering ring with the three pi bonds हाँ बिल्कुल आप सही बोल रहे हैं प्रीती जी है actually इतना chemistry मैं actually बाद में मैंने पहले मेंने सोचा यह क्या है ठीके फिर तो फिर मुझे याद आए कि यास ठीके got it ठीके तो we can say that कि भई कि यह जो है inspiration आपको वहाँ देखने को मिल रहा है तो एहमदावाद series जीच जाती है तो gate बन जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है आपको मेरी बात समझ में आ चुकी होगी इस तरीके से इल्टुत्मिश क्या कर रहे है और इल्टुत्मिश वाज वैरी मुच उसको पता है कि उसके बच्चे जो है वो नाखा रहा है ठीके इल्टुत्मिश को यह पता था तो उसमें बोला कि बच्चों में भी क्या है कि जो son है तो वो नाखा रहा है बोला है कि काम करते है कि इसको जाद सत्ता ले तो बोला है इसको इसका जो सत्ता है वो अपनी daughter को दे दिया जाए और डॉर्टर का नाम है रजिया रजिया नाम तो सुना ही होगा और रजिया सुल्ताना जो है उनको सत्ता दी जाएगी और रजिया सुल्ताना जो है वो सत्ता में आने की दाट उनको मतलब डिकलेरेशन कर दिया जाएगा लेकिन ऐसा होगा नहीं है ना तो श कोड़ी सी कहानी है और यह कहानी जो है वह आपको देखने को मिलेगी ठीकि तो यह एक खेर यह तो कोशन गलत है ठीकि यह उसका कोई नहीं है यह काड़ी सिक स्टेटमेंट रख दी अदा मैंने यह वाज अप्टिल फॉणंडर क्यों कहा गया है तो एक्टिल फांडर हम तो रजिया सुल्ताना जो है हेमा मालनी है हुने ने करेक्टर अदा किया था वहाँ से आप समझ सकते हैं और आपको हेमा मालनी मिलेंगी मतुरा में मतुरा की वो सांचज हैं मतुरा के पेड़े बहुत फेमस हैं यह सब आपने खाए होंगे ठीक है इस सुने नहीं होंगे खाय होंगे तो इल्तितमिश जो है that was the actual founder और actual founder हैं तो क्यों है तो ये मैंने वो points हैं जो सारी चीज़ें हम देख लेंगे देखे 40 अमीरों का दल का गठन किया battle of terrain हम देखते हैं इसके बाद Bengal को फिर से अपने उसमें मिलाया चीक है इसके अलाबा हम देखेंगे कि दिल्ली में जो लोग जो वर्क जो है उसको support नहीं कर रहा हैं वो सब हमें देखने को मिलेंगे इसके अलाबा वो certificate भी लेता है खलीफा से representative पता था अपने आपको और वो राजपूतों को भी क्या हरा कर गवाली है यह मद्ध भाराद बाला चेतर जीत लेता है तो all these are the achievements and this achievement is recognizing that is Ilthutmish is nothing but Ilthutmish is the actual founder of the दिल्ली सल्तनात और इसलिए इसलिए ईश्वर परशाद जो है ना के बल उसने अपने that means जो foundation जो एवक ने रखी दी उसको संभाला बलकि उसको expand भी किया और वो अपने स्वामी एवक की विजव को संगठित कर रहा है तिके that means he is going to organize the victories of his master और वो उन्पने इस तरीके से हम कह सकते हैं और ये कहानी जो है इस तरीके से हमने समधी है देखा ये कुतवद्धी नैवग, कुतवद्धी नैवग के बाद इलत्मिष और इलत्मिष के बाद सत्ता में को नाएंगे रुकनुदीन फिरोश्या ठीके ये हैं आज का कहानी कल आज हम आज यहीं पर समाप करते हैं कल most probably Sunday है तो Sunday we will take rest ठीक है और कल हमारी कोई class नहीं होगी Monday को हम मिलते हैं Monday को हम मिलेंगे तो यह रजिया की कहानी को हम देखेंगे थोड़ा सा आपको अभी PDF नहीं मिला है थोड़ा सा अच्छली समय इस वजे से अब क्या बता हूं आपको ठीक है चलो कोई बात नहीं I will try to that means do this PDF in a printable form ठीक है थोड़ा सा print के form में देने की मैं कोशिश कर रहा हूं इसलिए थोड़ा सा delay हो रहा है थीक है तो please consider this delay और withdraw मत कर देना नहीं तो यही मैं आपको बता रहा था बाकी अदी कोई समस्य हो तो मिलेंगे हम अब हम Monday को मिलते है ठीक है Monday को हम मिलते हैं और आगी की कहानी को हम discuss करेंगे रुकनदीन फिरोशा को हम छोड़ जाते हैं क्योंकि यह सत्ता में रहेंगे केबल एक दिन क्योंकि इनके पास केबल एक संडे ही है क्योंकि Monday को वापिस कौन आ जाएंगी रजिया सुल्ताना ठीक है रजिया सुल्ताना इस नाथिंग बाट दाट इस अवर हैवामालनी ठीक है और हैवामालनी जो है वो पूछेंगी कि चलो यस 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 नहीं राजवीर जी वो मुझे याद है अक्चली बच क्या है समस्य है थोड़ी सी है इस वज़े से वो नहीं हो पा रहा है तो बट फिर भी मैं चीजों को थोड़ा थोड़ा करने की कोशिश करता हूं ताकि क्या है आपको दिक्कत ना हो तो आज की सबाह हम यहीं समाप करते हैं सुरक्षित रहिए स्वास्थ रहिए बाई बाई टेक क्यार